हलो दोस्तों आप सबीका फिर से सौगत है आपके अपने व्ट वीब चैनल टेखनिकल फ्रेंड आरके में तो दोस्तों आज के इस ओडू में हम बात करने वाल है Guru Trade 7 Application के बारे में Guru Trade 7 Application कैसे यूच कर सकते हैं Guru Trade 7 से आप किस प्रकार से अर्निंग कर सकते ह। या फिर इसको यूज करने का सही तरीका क्या है वो मैं इस वीडियो में बताओंगा ठीक है तो यहाँ पर दूस्तों यह जो application है सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए यह Guru Trade 7 application है यह एक option trading का platform application है तो इस application में आप trading कर सकते हो लेकिन सिर्फ और सिर्फ कुछ second के लिए यहाँ पर time दिया गया है 15 second का तो 15 second के लिए यह जैसे कि बाकी applications में आप जब भी trade खरीते हो तो एक दीन दो दीन या फिर intraday ठीक है तो आपकी मर्जी होती है कि आप कब उसको sale करेंगे बाइ करेंगे तो लेकिन इसमें इसे नहीं है 15 second में automatic sale हो जाता है ठीक है तो इस application को कैसे skip भी कर सकते हो ठीक है तो मैं यहां से कर देता हो skip ओके तो हम skip करेंगे तो सीधा front page पे चले जाएंगे ठीक है तो देख सकते हैं इस page पे मिलते हैं आप पहले तो यहां पर company की तरफ से हमें demo account में कुछ रूपए मिलते हैं जो आप withdrawal नहीं कर सकते हैं यहां पर आप देख सकते हो सबसे उपर side में ठीक है यह demo account है दोस्तों इसमें आपको मिले है 9995 रूपए कंपणी की तरफ से trading के लिए मिलते हैं लेकिन इसको आप withdrawal नहीं कर सकते हैं इससे स्रीप और स्रीप practice कर सक ठीक है तो यह हो गई यहां पर उसके बाद में दोस्तों इस application को यूज कैसे करते हैं यह मैं बताता हूँ आपको तो यहां पर आप देख सकते हो यहां पर कुछ ओ डाइग्राम चल रहा है ठीक है तो यह जो डाइग्राम है इसी के ओपर आपको trading करने होती है इसमें आपक जो यह arrow है यह उपर नीचे हो रहा है ठीक है तो इसी के ओपर आपको trading करने होती है इसमें आपको दो options मिलते है एक तो पूट और एक होता है तो पूट और कॉल का मतलब होता है आपको लगता है कि यह जो arrow है यह arrow अगर उपर जा रहा है तो आपको green वाले पे दबाना पड करेगा ठीक है तो यह गया call or put इसे आप खरीद और खरीद सकते ठीक है तो बेस तो automatic ही देगा ठीक है तो demo account में मैं आपको बता भी देता हूँ कि वो खरीदा कैसे है उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर amount डिया गया है यहाँ पर ठीक है the figures economy कर सकते हो दुब तो इसने कच पैसा वी काड़ा जाता है अगर आप सो रुपय लगा रहे हो फिर सो रुपय में से तो इस प्रकार से option आजाता है यहाँ पर आप देख सकते हो इस Làm ए अगर वो arrow तो आपके खरीदेवे जगह से उपर या नीचे रहता है, आप उजिट साइट में जाता है तो आप पैसा हार जाते हो, ठीक है, तो यह हो गया, उसके बाद में यहाँ पर टाइम सेट कर सकते हैं, कि कितना सेकंद का टाइम आपको चाहिए, यहाँ पर आप देख सकते हो, 15 से यहाँ पर अभी टाइम हो गया, पहले इसमें एक मिनिट का टाइम रहता था और उसके बाद में यहाँ पर ग्रैप्स, टाइम फ्रेम का भी ओफ्षिन मिल रहा है सबसे उपर साइड में, ठीक है, जो कि यहाँ पर है तो इसमें से आप चार्ट पर सबते हो, ठीक है तो यहाँ पर आपको असे समझने आ जाता है कि मार्केट कि तरफ दिशा में जाने की तैयरी कर रहा है तो यहाँ पर आपको असेस्ट का ओफ्षिन मिलता है, जिसमें अलग-अलग कोईंस, अलग-अलग rates इसमें है और अभी किसका सबसे ज़्यादा percentage में return मिल रहे है आपको, तो आप अगर 100 रुपे लगाते तो 85 रुपे मिलेंगे इसके इस परकार से तो यह है इसका सिस्टम दोस्तों और उसके बाद में इसमें मिल पर क्लिक करेंगे तो आपको इसमें अकाउंट बनाना पड़ता है अकाउंट कैसे बनाना है अगर बनाना नहीं पता तो मेरे वी चैनल पर जाके वीडियोज देख सकते हो तो मैंने अकाउंट बनाना भी बताया है ठीक है तो यह होगे दोस्तों जानका रही और भी कोई जानका रही चाहिए तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना आशा करता हूँ कि वीडियो आपको समझ में आओगा समझ में तो वीडियो को लाइक करिए और इसे इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए ठीक है तो अगला वीडियो हम ला रहे है प्रॉपिट कैसे करते हैं इसमें और ट्रेडिंग करने के कितने कुछ तरीके में बताने वाला हूँ इसमें ट्रिक्स बताओंगा मैं आपको कि उससे आप पैसा अर्म कर सकते हो तो दोस्तों जो भी जानकरी मैंने दी है और इस एप्लिकेशन को मैं प्रमोट नहीं कर रहा हूँ इसमें पैसा इन्वेश करिया ना करिये यह खुद की जिम्मेदारी रहती है